तो आज हम human brain के बारे में पढ़ेंगे, तो जैसा कि हम जानते हैं कि आपका जो human brain है वो body का highest coordinating center है and जितने वे आपके body के actions and feelings, सब कुछ आपका brain से control होता है तो सबसे पहले हम brain का structure समझते है जितने, हम जादे के यदो ये आपके का जादे वे पहले है कर तो DOत है, ये आपके करिदोया है तो यह आपका brain का basic structure है इसमें हम आपकी labeling करते हैं सबसे पहले जैसे कि आप जानते हैं कि brain आपका three parts में divided होता है यह आपका जो four brain है and यहाँ पर यह center आपका जो यह है mid brain and this यह आपका hind brain so जो four brain होता है उसके आपके दो पार्ट है एक तो cerebrum कि आप अगर ब्रेन का जो अगर ब्रेन का structure सामने से देखें तो कुछ इस टाइप का होगा दो हमिस्फेर होते हैं ऐसे तो यह आपके cerebrum होते हैं two cerebrum hemispheres तो इनके बीच में भी जो इनको join करता है उसका नाम होता है आपका corpus callosum तो basically corpus callosum का function है जो brain के two hemispheres हैं उनको join करना एंड आप यह भी जानते होंगे कि जो आपका right hand side का है जो हमिस्फेर है वह आपके body के left side को control करता है और जो राइट साइड का हमिस्फेर वह आपकी body का left side को control करता है then next part है आपका मेड ब्रेन मेड ब्रेन आपका basically reflexes को control करता है एंड हाइंड ब्रेन के थ्री पार्ट्स है आपके यह है आपका पॉंड स्वेरोला यह यह है आपका सेरे बेलम यह आपका मेड्यूला और बलॉंग डीटा जैसे कि हम जानते हैं यह आपका डाइन सेफिलान है डाइन सेफिलान इसको यहां किसकी यहां लिखते हैं इसको डाइन सेफिलान देन आपका जो ब्रेन होता है थ्री लेयर ओफ मेनिंजिस से कवर्ड होता है इन थ्री लेयर्स के नाम होते हैं आपके द्यूरा अजैकनाइट कि अंड पायमीटर में जो आउटर मोस्ट आपका जो लेयर है वह जो ड्यूरा देन मिडल एरेकनाइट एंड जो इनर्मोस्ट आपसको इसके बाद आपका यह जो structures होते हैं brain में जो आपको mostly दिखते हैं जो इनका अपर पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं गायराए जो नीचे वाला पार्ट है यह आपका सलका है गायरी एंट सलका है और जो बाहर वाला जो आपका color होता है brain का जो water most part है यह आपका ग्रे कलर का होता है क्योंकि इसके अंदर आपकी cell body होती है और यह जो innermost part है यह आपका basically white होता है क्योंकि इसके अंदर आपकी axon and sheath present होती है तो यह basically cell body और axon और यह sheath किसकी है यह basically आपकी neurons की है क्योंकि brain आपका neurons से बना होता है तो जो cell body होती है यह basically bar के side होती है and axon and shield है वो आपकी अंदर के side है तो उसके बाद हम next part में आपका इन सब के functions को पढ़ेंगे तो आपका जो next part है उसका link आपको description में दिया हुआ है हमारे channel के अगली वीडियो में आप देख सकते हैं